अंत्रिक्ष में भारत की एक और उडाम के लिए दोस्तों तयार हो जाईए क्योंकि जो खबर आप सुनने वाले हैं वो करोडों भारतियों का दिल गार्डन गार्डन करने वाली है क्योंकि कोरोना के कोहराम के बीच भी इसरो के कदम ना पीछे खीचे हैं और ना ही कदम डगमगाए हैं दोस्तों साल के शुरुवात में ही इसरो चीफ के सिवन ने 2020 के अपने टार्गेट्स का एलान किया था कि 2020 में ही गगनियान प्रोजेक्स के साथ ही चंद्रियान थ्री प्रोजेक्स पर भी काम चल रहा है गगनियान अंतरिक्ष में इसरो का पहला मानव मिशन होगा लेकिन बाद में कोरोना वायरेस की बज़े से देश में एक लंबा लोगडाउन चला और माना जा रहा था कि इसरो के मिशन गगनियान में बहुत देर हो जाएगी और हो सकता है कि मिशन को लंबे वक्त के लिए बढ़ा दिया जाए क्योंकि लोगडाउन की बज़े से इसरो में रिसर्च का काम बंद था वैज्यानिक अलग-अलग सेंटर्स पर कोरोना से निपटने के लिए वेंटिलेटर्स और सैनिटाइजर्स बना रहे थे लेकिन अब एक बड़ी खबर सुनने को मिल रही है कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है बलकि इसरो अपने सभी मिशन निर्धारित समय में ही पूरा करने वाला है इस बात का एलान परमानो उर्जा एम अंतरिक्ष राजिमंतरी डॉक्टर जितेंदर शिंग ने कर दिया है उनकी माने तो भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनियान के शुरुआत कोविड-19 महामारे से प्रभावित नहीं होने वाली और तयारियां सही दिशा में आगे वड़ रही है केंदरी मंतरी के इस ऐलान के बाद एक बार फिर इसरो की उड़ान को पंक लग गए है और अब ये मिशन अपने निर्धारिस समय पर अंतरिक्ष में मील का पत्थर चूने वाला है समय पर पूरा होगा इसरो का मिशन गगनियान दोस्तों अभी तक ऐसा माना जा रहा था कि इसरो का पहला माना वयुक्त अंतरिक्ष मिशन गगनियान कोरोना की वजह से लेट हो जाएगा लेकिन केंद्रिय मंत्री की माने तो भले ही COVID-19 महामारी के कारण रूस में चार भारती अंतरिक्ष यात्रियों का प्रशिक्षन देरी से चल रहा है लेकिन इसरो के अध्यक्ष और वेगनिक टीम का कहना है कि प्रशिक्षन कारेकरम और लॉंच की डेडलाइन दोनों में ही एक गुंजाईश रखी गई थी केंद्रिय मंत्री ने साफ किया कि अंतरिक्ष यात्रियों का प्रशिक्षन अब फिर से शुरू हो गया है और जैसे कि पहले ही योजना थी कि 2022 में भारत के स्वत्मत्रता दिवस से पहली इस मिशन को लॉंच कर दिया जाएगा पहले ऐसा माना जा रहा था कि कोरोना की वज़े से लगे लोगडाउन से इस मिशन में देरी हो सकती है लेकिन अब मंत्राले ने पूरी तरह से साफ कर दिया कि मिशन अपने समय पर ही होगा यानि कोरोना वाइरस भी इसरो के इरादों को हिला नहीं पाया है और लोगडाउन के दोरान भी इसरो लगातार काम करता रहा इसरो का माना वे यक्तु मिशन होगा गगनियान 15 अगस्त 2018 को स्वतंतरता दिवस के मोके पर अपने भाषन में प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने गगनियान मिशन के माध्यम से 2022 में या उससे पहले अंतरिक्ष में भारती अंतरिक्ष यातरी भेज़े जाने की गोश्ना की थी लाल के लेकी प्राचीर से उन्होंने कहा था जब भारत 2022 में आजादी की 75 वी साल गर्या मना रहा होगा तब भारत मा का कोई लाल चाहे बेटा हो या फिर बेटी अंतरिक्ष में तिरंगा लेकर प्रवेश करेंगी हाला कि इसरो काफी लंबे वक्त से इस काम के लिए अपनी तरफ से लगा हुआ था लेकिन प्रधानमंत्री की घोशना ने अंतरिक्ष उडान की एक निश्य समय सीमा तय कर दी थी हाला कि कोरोना ने इसमें बाधा डालने की कोशिश की लेकिन इसरो के वग्यानिकों की इरादों के आगे वो पस्त हो गया इसरो की माने तो गगनियान मिशन से पहले वो इससे जुड़े दो मिशन अंतरिक्ष में भेजने वाला है इसरो की योजना पहली उडान में इंसान जैसे दिखने वाले रोबोट व्योमित्र को भेजना है अंतरिक्ष एजनसी की योजना 2022 में 10,000 करोड रुपे की लागत वाले गगनियान को अंतरिक्ष में भेजने की है गगनियान मिशन के लिए चुने गई चारों एरफोर्स पाइलेट्स की ट्रेनिंग रूस में चल रही है इस साल फरवरी में ये अंत्रिक्ष यात्री रूस के लिए रवाना हुए थे इन चारों का प्रेशिक्षन रूस के गागरिन रिसर्च और टेस्ट कोस्मो नोट ट्रेनिंग सेंटर में चल रही है दरसल इन चारों को इस स्क्रेनिंग की जर ये चुना गया था बारह मैने के इस प्रस्रिक्षन कारेक्रम में इन पाइलटों को फिजिकल ट्रेनिंग के बाद बायो मेडिकल ट्रेनिंग दी जाएगी। गलाव कोस्मोस की माने तो इन लोगों को रूसी स्पेशिप सोयूज के सिस्टम को भी बारी की से समझने का मौका दिया जाएगा। इसकी अलावा इन्हें IL-76 MDK एरक्राफ्ट में जिरो ग्रेविटी का अभ्यास भी करना होगा। भारत ने अपने पहले माने वियुक्त अंतरिक्ष मिशन को मिशन गगनियान नाम दिया है। इस अभियान का मकसद भारतियों को अंतरिक्ष यातरा पर भेज कर उन्हें सुरक्षित वापस लाना है। गगनियान के लिए Indian Air Force की 12 पाइलटों को चुना गया था। बताया जाता ही मिशन चंद्रियान भी समय पर लांच होगा। इसकी जानकारी भी परमान उर्जा एम अंतरिक शाजय मंतरी डॉक्टर जेतेंदर सिंग ने दी है। उनका कहना है कि चंद्रियान 3 लोनर मिशन की योजना के अनुसार अगले साल ही लांच किया जाएगा। उन्होंने कहा क इस मिशन में मूव करने के लिए मोड्यूल को केरी करने के लिए एक लेंडर, रोवर और एक प्रपल्सन सिस्टम शामिल होगा। लेकिन इसमें और्बेटर नहीं होगा क्योंकि पिछला और्बेटर पूरी तरह से अंतरिक्ष में काम कर रहा है। सरकार के इस एलान से साफ हो गया है कि इसरो के ये दो बड़े प्रोजेक्ट्स समय पर ही लौंच होंगे। देश के महत्वा कांक्षी चंद्रियान जू अभ्यान के तहत पिछली साल 7 सितंबर को इसरो विक्रम लेंडर की चंदरमा पर सॉफ्ट लेंडिंग कराने में ऐसा फल रहा था लेकिन इसके इसरो का पूरा जोर लेंडर की टांगों को मजबूत करने पर है ताकि हार्ड लेंडिंग की स्तिती में ये सही सलामत चंद्रमा की सतह पर उतर जाए। चंद्रियान 3 में इसरो के वह लेंडर और रोवर को ही लेकि जाएगा क्योंकि चंद्रियान 2 और बीटर पूरी तरह स काम कर रहा है और ये अगले साधे साथ साल तरक काम करता रहेगा